ब्रेक्टवार का सावबत है जीला सिन्मोर की निर्मल क्राम पंचाइट दिलमन में एक ही दिन में पंचाइट पासियो को विभिन तरह की योजनाओं के पारे में जानकारिय पर्दान की गई पंचाइट में आयुजित एक दिवसी कैंप जिसने ग्रामिले को जहां एक और य जिला सरमोर्ग की निर्मल ग्राम पंचायत दिलमन में एक ही दिन में पंचायत बासियों को विभिन दरा की योजनाओं के बारे में जानकारिया परदान की गई पंचायत में आयजित एक दिवसी कैम का जिसमें ग्रामिनों को जहां एक और यूको बैंक नैने टिकर द्वारा बित्य साक्षरता बग गोईंग डिजिटल बिश्य पर जानकारिया दी गई बहीं दूसरी और डॉक्टर येश्वन्त सिंग परमार बागबानी एबंबानी की बिशब बिद्याले नोणी के बिभिन बिश्यों के बैग्यानिकों ने क्रिशी संबंधी महतवपून जानकारिया मोहया करवाई गई मही क्रिशी विभाग जिला सिर्मोर के अधिकारियों द्वारा भी पंचायत बास्यों को प्राक्रितिक खेती पर जानकारी दी गई बहीं पंचायत में पहले से ही प्राक्रितिक खेती कर रहे किसानों ने भी प्राक्रितिक खेती पर अपने विचार साजा किये पंचायत परधान पुनमठाकों ने बताय कि दिलमन पंचायत में एक दिवसी कैम्प का आईजन किया गया है जिसमें ग्रामिनों को क्रिशीब बैंक संबंदी महतवपून जानकारियां दी गई बही अग्रिनिया जिला अधिकारी जेपी शर्मा ने बताय कि यूको बैंक नेना टिकर के सोजन्य से दिलमन पंचायत में वीतिय साक्षरता बग गोईंग डिजिटल बिश्यप पर महतवपून जानकारियां दी गई और ग्रामिनों को उनके हित में चलाई जा रही बैंकों क बिभिन योजनाओं के पारे में अबकत करवाए गया गोईंग डिजिटल की कैशलेस एकोनोमी जो हमने हिंदोस्तान में भास्रकार ने करनी है जिसमें दोजार चौबे तक फाइब टलन युएस डॉलर की एकोनोमी बनाना है इन सब मुद्धों पे यहां इनको बताया गया और साथ में जो भास्रकार दोबरा समाजी के सुरक्षा योजनाई चलाए गया है वो भी बताया गया है आज कराम पंचायट डिलमन में हमने एक कारेशाला रखी हुई है जिसमें की विविन विभागों से यहां पर हमारे पास जानकारी देने के लिए आई हुए अधिकारी गंड थे जिनने की सबसे पहले मैरा गाव मेरा गौरव के तहट नोडी यूनिवस्टी से आए साइंटिस्ट उन्होंने हमारे लोगों को जानकारी दी कि किस तरह से हमने क्रिशी की तरफ दुबारा वापिस आना है उन्होंने लोगों के इसके बारे में विशेश तोर से जानकारी उसके बाद हमारे बीच में जो थे वो प्राकृतिक खेती से आई एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट से थे उन्होंने भी हमें बताया कि किस तरह से हमें गोमोत्रो और गोबर के द्वारा और प्राकृतिक खेती की तरफ अपना ध्यान देना है ताकि हम विशेले खेती जो कर है उससे हम बस सके उसके बाद जो हमारे बीच में है वो युको बैंक नेना टिकर के माद्यम से आज हमारे बीच में एलडियम सहाब है जो की सरकार की तरफ से चलाई गई विभिन योजनाओं के बारे में हमारे लोगों को जानकारी दे रहे हैं जिसके तहत की बैंक की जो क चोटी चोटी और बड़ी बड़ी योजना है उसका हम पूरी तरह से लाब उठा सके